नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। एक बार पुनः हम एक नई जानकारी के साथ आपके सामने प्रस्तुत हुए हैं। दोस्तों, आज हम पुनः माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के ही फीचर के बारे में समझने वाले हैं। दोस्तों, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड पर एक ऐसा फीचर अवेलेबल होता है जिसके माध्यम से यूज़र को कोई भी डॉक्यूमेंटेशन का वर्क करना होता है, जैसे कि लेटर टाइप करना हुआ, कोई भी आप मैटर को जब आप टाइप कर रहे होते हैं तो उस समय आपको टाइप किए जा रहे फॉन्ट से रिलेटेड या उस मैटर से रिलेटेड बहुत सारे एडिटिंग के भी वर्क वर्क जो हैं आवश्यक होते हैं। क्योंकि आपका मैटर जितना आकर्षक होगा, आप उसको जितना सुसज्जित तरीके से सजा पाते हैं, वो उतना ही आसान और व्यवस्थित दिखेगा। तो आप अपने लेटर को या भी जो भी मैटर है उसको आप जितने अच्छे तरीके से आपका विचार होता है आप उसको सजाते हैं। तो ये सजाना जो है उसको आकर्षक तरीके से ज़्यादा से ज़्यादा बेहतरीन बनाना, ये आप किस माध्यम से कर पाते हैं? एमएस वर्ड में ऐसा क्या फीचर है जिसके माध्यम से आप अक्षरों को, शब्दों को आप सुसज्जित तरीके से सजाते हैं, आकर्षित बनाते हैं? वो उसी फीचर के बारे में दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप और अपने कॉन्टैक्ट्स में शेयर अवश्य करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट तक और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक हमारा यह वीडियो जा सके और जिन्हें यह जानकारी था या कि फिर कंफ्यूजन था तो वो उनके यहाँ पर तक पहुँच पाए। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं आज हम फॉर्मेटिंग टूल बार की। जी हाँ दोस्तों, फॉर्मेटिंग टूल बार एक ऐसा माध्यम होता है जिसके माध्यम से कोई भी यूज़र टाइप किए जा रहे मैटर को या कि मैटर के बीच कोई भी चीज़ आप कोई भी थिंग्स हो गया, पिक्चर हो गया, डायग्राम हो गया, इनको जब इस इंसर्ट करते हैं, इन सबको आप एक व्यवस्थित क्रम पे रख रखना होता है आपको। तो इन सभी को व्यवस्थित क्रम पे रखना और अक्षरों का सही तरीके से आकर्षण का स्वरूप देना उनको आप फॉर्मेटिंग टूल बार के माध्यम से कर सकते हैं। तो फॉर्मेटिंग टूल बार दोस्तों ऐसा होता है, आप देख पा रहे हैं, हम आपको अलग से ड्रैग एंड ड्रॉप करके दिखा दे रहे हैं। ये फॉर्मेटिंग टूल बार है, आप इसे देख पा रहे हैं। फॉर्मेटिंग टूल बार पर चूँकि यह भी मेनू बार के अंदर जो सब मेनूज होते हैं उन्हीं का एक डायरेक्टली स्वरूप है, उनके जो अलग-अलग ऑप्शंस हैं उनको यहाँ पर डायरेक्टली एक साइन के रूप पे या कि फिर डायरेक्टली वन क्लिक पर रख दिया गया है कि आप वन क्लिक करें और आपका वह वर्क हो जाए। आप मेनू या सब मेनू पे न जा कर के यहाँ से डायरेक्टली वर्क कर सकते हैं। दोस्तों आप देख पा रहे हैं फॉर्मेटिंग टूल बार पर आपको ये स्टाइल एंड फॉर्मेटिंग का बॉक्स मिलता है। यहाँ से आप टाइप किए जा रहे मैटर के फॉन्ट का स्टाइल चेंज कर सकते हैं। यहाँ आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर क्लिक करने से आप मैटर के फॉन्ट को ही चेंज कर सकते हैं और टाइप किए जा रहे फॉन्ट के साइज को आप यहाँ से क्लिक कर सकते हैं। ये आप टाइप किए जा रहे मैटर को बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन कर सकते हैं। फॉन्ट को आप यहाँ से बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन कर सकते हैं। यहाँ से आप line left, centre, line right and justify कर सकते हैं। आप देख पा रहे हैं यहाँ से आप लाइन की स्पेसिंग जो है सेट कर सकते हैं। यहाँ से नंबरिंग, बुलेट्स और डिक्रीज एंड इंक्रीज इंडेंट यहाँ से आप कर सकते हैं। और आप यहाँ पर बॉर्डर दे सकते हैं अपने मैटर पर, बिल्कुल आप सेलेक्ट करके बॉर्डर आप दे सकते हैं। यहाँ से आप देखिए हाईलाइट कर सकते हैं बैकग्राउंड को और यहाँ पर फॉन्ट का कलर आप दे सकते हैं। तो ठीक है, ये बैकग्राउंड का कलर आप दे सकते हैं और यहाँ पर फॉन्ट का कलर दे सकते हैं। तो दोस्तों आप देख पा रहे हैं कि फॉर्मेटिंग टूल बार हमें इतने सारे फीचर्स को डायरेक्टली एक्सेस करने की सुविधा प्रदान करता है। तो कितना अच्छा है दोस्तों ये फॉर्मेटिंग टूल बार, आप इस पर डायरेक्टली वर्क कर सकते हैं। अपना मेनू बार या सब मेनू में न जा करके आप यहीं से डायरेक्टली एक्सेस कर सकते हैं। तो बहुत अच्छी सुविधा प्रदान करता है हमारा यह फॉर्मेटिंग टूल बार। तो दोस्तों कैसा लगा यह वीडियो आप हमें अवश्य बताइएगा और किसी भी प्रकार के सवाल के लिए आप कमेंट बॉक्स पे अवश्य कमेंट करें। हम आपके सभी सवालों के जवाब देने के लिए हर संभव प्रयास करेंगे। और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुप्स एंड कॉन्टैक्ट्स में शेयर करें ताकि हमारे जो नए नए यूज़र हैं उन सभी तक हमारा यह वीडियो पहुंच पाए और आवश्यक व इच्छुक लोगों के पास हमारी यह जानकारी पहुंच पाए। हमारा यही उद्देश्य है। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, मिलेंगे एक नई वीडियो पर एक नई जानकारी के साथ।